माननीय न्यायाधीश धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ जी हमारे fiftieth Chief Justice of India जो नवंबर नाइन्थ नवंबर को शपथ अपना लेंगे, तो उनसे हम लोगों को Bar Council से as a chairman bar council बहुत हम लोग को अपेक्षा है। अपेक्षा ये है कि he is the honourable justice Chandrachud is a dynamic person, a young person, और उनका जो जजमेंट्स आया है विगत कुछ सालों से Supreme Court में, वो एक रिवोल्यूशन रिवोल्यूशन ला दिया है सोसाइटी में। तो हम लोग को उनसे अपेक्षा ये है कि उनके आने पर एक्चुअली क्या है कि जो लीगल सिस्टम है उसका रिस्ट्रक्चरिंग रिस्ट्रक्चरिंग क्यों जरूरी है? उसको जरूरी रिस्ट्रक्चरिंग इसलिए है कि लीगल सिस्टम के तहत न्याय की प्रक्रिया कैसे तेज किया जा सके और एक निश्चित समय में न्याय का निष्पादन और केस का निष्पादन किया जा सके, इसका एक इस पर सोच के और इसको इंप्लीमेंट करना जरूरी है। तो इसके लिए उनसे हम लोग को बहुत अपेक्षा है। दूसरी बात यह है कि देखिए, जो झारखंड की बात है, मैं तो झारखंड का हूं, तो यहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कोर्ट का हो, सिविल कोर्ट का हो, बार का हो, ये बहुत ही पुअर है। और मैं आपको ये बता दूं कि हजारों करोड़ रुपया इसके लिए अवेलेबल है सेंट्रल और स्टेट फंड जो मिलकर आता है, लेकिन इसमें कुछ हो नहीं पाया है, कोई किसी ने इनिशिएटिव नहीं लिया है। ये हमारी बहुत अपेक्षा है। We expect a lot from the our Chief Justice of India Mister Chandrachud that he will take all initiative to provide good infrastructure in the civil court, in the council, as well as in the bar for the lawyers, ताकि देखिए सिक्योरिटी प्रॉब्लम भी है वो भी सॉल्व होगा हम लोग का। इसके अलावे जो है सो बहुत सा चीज है जो कॉलेजियम में, कॉलेजियम सिस्टम है वो कैसे इफेक्टिव हो, सो that कि जो मेरिटोरियस लॉयर्स है, मेरिटोरियस जो जजेस सिविल कोर्ट्स के हैं, वो हाई कोर्ट्स और Supreme Court जा सके। इन सब के अलावे मैं ये कहूंगा कि ये जो जो मेरिट जो है, मेरिट का क्राइटेरिया, इंटीग्रिटी एंड मेरिट का क्राइटेरिया, ये सबसे ज्यादा जरूरी है over the issues of seniority. इसलिए इन सबको देखते हुए, मिलाते हुए हम लोग के यहाँ जहां चार करोड़ केस पेंडिंग है, तो उसमें इनके ऊपर काफी जिम्मेवारी है और मुझे इनसे काफी अपेक्षा है कि इनके आने के बाद न्यायिक प्रक्रिया में काफी सुधार आएगा।